Hello guys, welcome back to my channel, welcome to finance market, welcome to another video. Guys, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो मार्केट है इंडियन स्टॉक मार्केट, इतनी ज़्यादा गिरावट क्यों देखने को मिल रही है, इसके पीछे की क्या वजह हो सकती है, क्या कारण हो सकते हैं, उस कारण, उन कारण को मैं बेसिकली आपको पाँच फैक्टर्स, पाँच नहीं चार फैक्टर्स के रूप में आपको बताने वाला हूँ। तो बहुत जल्दी ही आपको छोटे से वीडियो के ज़रिए बताना है, कृपया ध्यान से सुनिएगा, आपको हर चीज़ मैं जल्दी से बताने की कोशिश रहेगी। उससे पहले आपको बता देता हूँ, निफ्टी 50 की मैं बात करूँ तो आप देखें यहाँ पे, तो निफ्टी 50 जो है आज के दिन यानी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर को 326.30 यानी 2.93% डाउन क्लोज हुआ है 10,805.55 पे इनिशियल क्लोजिंग प्राइस के रिस्पेक्ट में, जो कि 11,131.85 थी। और आपको बताना चाहूँगा निफ्टी बैंक के बारे में। निफ्टी बैंक के स्टेटस को अगर आप देखेंगे तो 721.65 पॉइंट डाउन या फिर 3.41% डाउन है। Twenty four thousand, twenty thousand four hundred fifty six point eight five पे क्लोज हुआ अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस के रिस्पेक्ट में, जो कि था, जो कि इसका प्रीवियस क्लोज अगर आप देखेंगे तो 21,178.50 था। इसके अलावा आपको सेंसेक्स की बात करते हैं तो सेंसेक्स में भी बहुत ज़्यादा ह्यूज गिरावट देखने को मिली, 1114.82 पर डाउन है, इतने पॉइंट डाउन है, या फिर 2.96% डाउन क्लोज हुआ 36,553.60 पे अपने प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस के रिस्पेक्ट में, जो कि था 37,668.42। आप देख सकते हैं इतनी भारी ज़्यादा गिरावट हो रही है, इतना एकदम मार्केट में पूरी तरीके से ब्लड बाथ हो रहा है एक तरीके से देखा जाए तो। इसके पीछे के क्या कारण है, चार कुछ कारण मैं आपके सामने आप पेश करने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, पहला कारण तो ये है कि जो इकोनॉमी एक तरीके से ना सिंक होल में है। सिंक होल मीन्स एक तरीके से बहुत बुरी सिचुएशन में गुजर रही है, और ऐसा सिर्फ मेरे ही देश का नहीं है, इंडिया का ही नहीं है, ये ओवरऑल देखा जाए तो एक तरीके से हर किसी कंट्री के साथ यही सिचुएशन है। यहाँ पे एक बड़ी बात यह है कि यूएस यूनाइटेड स्टेट्स के federal reserve vice chair Richard Clarida का कहना था, इन्होंने कहा वेडनेसडे के दिन कि यूएस की जो इकोनॉमी है वो डीप होल में ही रहने वाली है, ठीक है, जॉबलेसनेस बढ़ती जा रही है, डिमांड कम होती जा रही है, ठीक है, और कुछ स्टिमुलस पैकेज की यहाँ ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोरोना वायरस के चक्कर में लोगों के काम धाम बंद हो गए, लोग जॉबलेसनेस जॉबलेस हो गए, तो लोगों की डिमांड कम हो गई, लोग खरीदना कम कर देंगे, लोग परचेजिंग पावर कम हो जाएगी, तो जिससे लोगों की डिमांड कम होगी उसका असर हम लोगों को इकोनॉमी तो दिखेगा ना।
ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे आ, इसीलिए इन्होंने कहा कि जो इकॉनमी है वो एक डीप होल से गुजर रही है और ये काफ़ी अभी इतना जल्दी ये रिकवर होने वाला नहीं है। सेकेंड पॉइंट, तो एक बहुत बड़ी बात हो गई ना, वहाँ से यूएसए की स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी मानी जाती है, तो वहाँ से अगर इस तरीके की न्यूज़ निकल के आती है तो उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली स्टॉक के ऊपर पड़ता है। ठीक है, जो इंडाइसेस होती हैं बेसिकली। तो अब देखिए सेकेंड पॉइंट क्या है। सेकेंड पॉइंट जो है, आज के दिन इतनी ज़्यादा ब्लड बैथ को देखने के पीछे का कारण कल भी हुआ, आज भी हुआ, एंड let's see कि what is going to happen tomorrow. Global market sentiment देखें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बेरिश है। एमएससीआई जो कि एशिया का ब्रॉडेस्ट इंडेक्स है वो भी 1.35% डाउन था, टम्बल था, ठीक है, मॉर्निंग सेशन में। इसके अलावा Chinese blue chips dropped 1.09%, Hong Kong का जो हैंग सेंग है 1.72% डाउन था, सियोल्स के O S P I 1.73% down था, ऑस्ट्रेलियन शेयर जो है 1.18% लोअर से, जापान का जो निकल था वो 0.74% डाउन था। डो जोन्स की बात करें तो वेडनेसडे के दिन 1.92% ऑन एन एवरेज फॉल हुआ इसके अंदर। S and P 500 loss 2.37% down. Nasdaq की बात करें कंपोजिट ड्रॉप 3.02%। तो ये कुछ ग्लोबल सेंटिमेंट है, ग्लोबल मार्केट के अंदर एक ह्यूज फॉल है, इसका इम्पैक्ट हमारे स्टॉक मार्केट में भी दिखता है। तीसरा पॉइंट है macro numbers put more pressure. Macro numbers put more pressure, ठीक है। US business activity cooled in September with gains at factories offset by a retreat at services. Investors now wait weekly data, which is expected to show US jobless claims fell slightly but remain elevated. Across the pond, Eurozone business growth ground to halt this month as the service industry slammed into reverse, knocked by resurgence in COVID-19 cases, prompting governments to reintroduce restrictions and survey show. सर्वे के मुताबिक रिस्ट्रिक्शंस फिर से रीइंट्रोड्यूस करने की डिमांड हो रही है। तो आप देखें नेक्स्ट जो इसका कारण है कोविड नाइन्टीन री इमर्जेंस। कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन जो है पूरे देश के अंदर, हर दुनिया में, हर कोई कंट्री के अंदर ये बहुत ज़्यादा रीसर्जेंस इसके डेटा में देखने को मिल रहा है। इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर आपको पता ही है हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ज़्यादा ख़राब है। तकरीबन वन लाख केसेस हर दिन आने वाले हैं, कुछ एक दो दिन तीन दिन के अंदर में ये डेटा हमारे सामने होगा। Depends on the number of testing, testing जितनी ज़्यादा होगी उतना ही ज़्यादा नंबर हमारे देश में देखने को मिलेगा। अभी टोटल करंटली 57.3 लाख पेशेंट्स हैं और वन लाख पर डे के हिसाब से केसेस आने वाले हैं। तो ये एक बड़ा ह्यूज नंबर है और एक बहुत ज़्यादा फियर क्रिएट करके रखा हुआ है पूरी दुनिया के अंदर। ठीक है, number of corona virus related deaths world wide जो है 9.75 लाख है according to Johns Hopkins University tracker, जो कि एक ऑफिशियल गवर्नमेंट डेटा को शो करता है। 91,000 people in India have died from this virus. इस वायरस से अभी तक हमारे देश में 91,000 लोग अपनी ज़िंदगी को गंवा चुके हैं। अगर ये इसी रेट से डेथ कंटिन्यू करती है तो world will have suffer a million dead before first of October. एक अक्टूबर से पहले पहले अगर ऐसा ही डेटा रहा तो एक मिलियन से ज़्यादा लोग इस वायरस की चपेट में अपनी जान गंवा चुके होंगे। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है इस बेसिकली ब्लड बैथ को डिफाइन करने के लिए। ये ग्लोबल मार्केट में भी फॉल इसी की वजह से कह सकते हैं कि इन चारों पॉइंट में सबसे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है कोविड नाइन्टीन का री इमर्जिंग होना। सो ये कुछ चार पॉइंट्स थे, चार कारण थे जिसकी वजह से मार्केट के अंदर ब्लड बाथ देखने को मिला। I hope you like it guys.